हेलो दोस्तों, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल aftab study classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास टेन के लिए साइंस के लेसन फोर के बारे में। दोस्तों जिसका नाम है मानव नेत्र। आज हम लोग इससे संबंधित परिभाषाएं सीखेंगे। और दोस्तों अगर आपने इससे पहले के पार्ट नहीं देखे हैं, पार्ट एक, पार्ट दो, पार्ट तीन, तो आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर उस पाठों का लिंक दे रखा है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों चैप्टर चार जो है वो हमारा है मानव नेत्र तथा दृष्टि दोष, ठीक है। तो मानव नेत्र के बारे में आज हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि मानव नेत्र में कितने पार्ट होते हैं, कौन कौन सा पार्ट का क्या क्या काम होता है, ठीक है। तो आइए देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले देखिए आपके लिए परिभाषा रखी हैं। तो वहाँ से निकल कर सबसे पहले हम लोग चलते हैं मानव नेत्र पर। देखिए यहाँ पर सबसे पहले देखिए आपके सामने नेत्र का चित्र बना हुआ है। आप पहले चित्र को ध्यानपूर्वक से देखिएगा। सबसे पहली बात यहाँ की जाएगी दृढ़ पटल की। ये दोस्तों दृढ़ पटल क्या होता है, सबसे ऊपरी भाग, ठीक है, सबसे ऊपरी जो परत होती है, श्वेत परत होती है, उसे कहते हैं हम लोग दृढ़ पटल। ये जो परत आपके सबसे ऊपर वाली ये परत जो आपके रखी यहाँ पर है, इसी को हम लोग नाम कहते हैं। इसका क्या नाम है, इसका नाम है दृढ़ पटल। तो आप लोग पहले समझिएगा कि मानव नेत्र के सबसे ऊपरी भाग होता है एक, मतलब श्वेत परत होती है, जिसे क्या कहते हैं, दृढ़ पटल कहते हैं। इसके बाद दोस्तों आपसे कहा जाएगा कि कार्निया, कार्निया क्या होता है, ये उभरा हुआ भाग होता है, उभरा हुआ भाग, ठीक है, उभरा हुआ, इस भाग को ही कहते हैं हम लोग कार्निया। कार्निया के बाद में दोस्तों यहाँ पर बात की जाएगी आइरिस की। आइरिस देखिए इसके पीछे होता है आइरिस, ये आपके लिए बना हुआ है, यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर ऐसे बना हुआ है, इसे आइरिस कहते हैं। और देखिए आइरिस के बाद में अगर बात की जाएगी तो पुतली की, पुतली कहाँ पर होती है, आइरिस के बीच में, यहाँ पर एक पुतली, ठीक है, आइरिस के बीच में। और दोस्तों इसके बाद में आगे देखेंगे हम लोग तो आगे है यहाँ पर लगा हुआ है, देखिए एक अभी दिखा रहा हूँ मैं आपको, ये जो आपका लेंस लगा हुआ है, ठीक है, लेंस लगा हुआ है, ये सिलरी पेशियों से जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये लेंस लगा हुआ है, मानव का लेंस, नेत्र लेंस जो होता है वो प्रोटीन का बना होता है। तो ये किसका बना हुआ है, प्रोटीन का, आप इसे भी याद रखिएगा। इसके बाद देखिए इसके भीतरी भाग में क्या होता है, एक द्रव भरा होता है। ये देखिए द्रव भरा हुआ है, इस द्रव का नाम है कांचाभ द्रव, ठीक है, कांचाभ द्रव भरा होता है। इसके बाद दोस्तों देखिए इसके बाद में आपके लिए एक बहुत ही डार्क ये परत है, ठीक है, काली काली परत ये आपको दिख रही होगी, ये वाली ये परत जो है, इस परत का नाम क्या है, रक्तक पटल, ठीक है, रक्तक पटल। रक्तक पटल के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको यहाँ पर एक बिंदु दिख रहा है, इस बिंदु का नाम क्या होता है, पीत बिंदु। और पीत बिंदु के बाद देखिए यहाँ पर जो किरणें इधर से निकल रही हैं, इसमें मतलब क्या होता है, अंध बिंदु होता है। यहाँ पर चित्र जो है साफ प्रतिबिंब में दिखाई नहीं देता है।
तो दोस्तों इस प्रकार से सभी पार्ट मैंने यहाँ पर देख लिए। अब आइए समझते हैं एक एक की डेफिनेशन को। सबसे पहले दोस्तों देखिए मानव नेत्र होता क्या है। मानव नेत्र लगभग गोली होता है, इसके निम्न होते हैं, ठीक है। तो मानव नेत्र आपने देख लिया होगा लगभग गोल होता है और इसके कितने भाग होते हैं, बहुत से भाग होते हैं। नंबर एक में आता है दृढ़ पटल। मैं आपको बता चुका हूँ सबसे ऊपरी परत होती है श्वेत, उससे कहते हैं दृढ़ पटल। परिभाषा अगर देखेंगे तो लिखा हुआ है आंख बाहर से एक दृढ़ एवं अपारदर्शी श्वेत परत से ढके रहती है, इस परत को दृढ़ पटल कहते हैं। समझ गए हैं आप लोग कि श्वेत होती है और परत से ढकी रहती है, इसे क्या कहते हैं, दृढ़ पटल कहते हैं। दूसरा है कार्निया। दृढ़ पटल के सामने उभरे हुए पारदर्शी भाग को क्या कहते हैं, कार्निया कहते हैं। कार्निया आप लोग देख चुके हैं, आइए फिर से दिखाते हैं। उभरे हुए पारदर्शी भाग, उभरा हुआ भाग मतलब समझ लीजिए इस प्रकार से यहाँ पर उभरा हुआ पार्ट है, ये वाला ये पार्ट उभरा हुआ है, इस पार्ट को क्या कहते हैं हम लोग, कार्निया कहते हैं। इसके बाद दोस्तों देखिएगा अगला क्या है, आइरिस। आइरिस को भी आप समझ चुके हैं। कार्निया के ठीक पीछे एक काली व भूरी अपारदर्शी झिल्ली का पर्दा होता है जिसके बीच में एक छोटा सा छिद्र होता है। मतलब क्या है, इस छोटे छिद्र को जो है वो कहते हैं पुतली, लेकिन जो ये पर्दा होता है इसको क्या कहते हैं, आइरिस कहते हैं, ठीक है। कार्निया के पीछे जो पर्दा लगा होता है कैसा होता है, काला और भूरी अपारदर्शी झिल्ली का, तो उस पर्दे क्या कहते हैं हम लोग, उस पर्दे कहते हैं आइरिस। और उसके बाद में उसके बीच में एक छिद्र भी होता है, कहाँ पर होता है ये हम दिखाते हैं आपको। यहाँ पर देखिएगा, ये जो यहाँ पर होता है, यहाँ पर, ठीक, यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। तो इनके बीच में जो होता है छिद्र, इस क्षेत्र को क्या कहते हैं हम लोग, यहाँ पर पुतली होती है, ठीक है, पुतली। देखिए आपको यहाँ पुतली की परिभाषा मिलेगी, यहाँ पर देखिएगा आइरिस के बीच में एक छोटा सा छिद्र होता है और इसे पुतली कहते हैं। इसका देखिए नेत्र लेंस क्या होता है। पुतली के पीछे एक पारदर्शी रवेदार लचीला लेंस होता है, इसे लेंस को नेत्र लेंस कहते हैं और नेत्र लेंस प्रोटीन का बना होता है। देखिए बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ, आपके सामने लिखा हुआ है। अगर आप चाहें तो कॉपी कलम लेकर अपनी कॉपी पर भी नोट कर सकते हैं इसे, ताकि आपको कोई भी समस्या उत्पन्न ना हो। तो आप समझ गए होंगे नेत्र लेंस क्या होता है। पुतले के पीछे होता है एक पारदर्शी रवेदार लचीला लेंस लगा होता है और इस लेंस को ही हम लोग क्या कहते हैं, नेत्र लेंस कहते हैं। और नेत्र लेंस अगर आपसे पूछा जाए किस चीज़ का बना होता है, तो जो नेत्र लेंस होता है वो किसी प्लास्टिक या कांच का नहीं बना होता है, वो किसका होता है, प्रोटीन का बना हुआ होता है। इसके बाद दोस्तों देखिए कांचाभ द्रव्य क्या होता है। नेत्र लेंस के पीछे की ओर एक पारदर्शी द्रव्य भरा रहता है, इसी से कांचाभ द्रव्य कहते हैं। और अगला हुआ है रक्तक पटल। दृढ़ पटल के नीचे एक काले रंग की झिल्ली होती है, इसे रक्त पटल कहते हैं। बिल्कुल सिंपल सी सिंपल सिंपल परिभाषाएं आपके लिए यहाँ पर हैं, तो उन्हें आप लोग आसानी से याद भी कर सकते हैं। इसके बाद देखिएगा आपके लिए है रेटिना क्या होता है। रेटिना क्या है, रक्तक पटल के नीचे आँख के सबसे बाहर की सबसे अंदर की ओर एक पारदर्शी झिल्ली होती है, इसे रेटिना कहते हैं। और दोस्तों प्रतिबिंब हमेशा सदैव कहाँ बनता है, रेटिना पर ही बनता है, लेकिन प्रतिबिंब हमेशा उल्टा बनता है, लेकिन हमें सीधा दिखाई देता है, ठीक है। आप समझिएगा रेटिना क्वालिटी क्या होती है। यहाँ पर प्रतिबिंब बनता है और प्रतिबिंब कैसा बनता है, उल्टा बनता है, लेकिन हमें कैसा दिखाई देता है, बिल्कुल सीधा।
तो देखिए आप लोग समझ गए होंगे। इसके बाद देखिए दोस्तों पीत बिंदु और बच्चे हमारे अंध बिंदु। तो पीत बिंदु होता है रेटिना के लगभग बीच में एक पीला भाग होता है जिसे पीत बिंदु कहते हैं। पीत बिंदु पर बना प्रतिबिंब सबसे स्पष्ट दिखाई देता है। तो देखिए पीत बिंदु कहाँ पर होता है, ये आपके यहाँ देखिए यहाँ पे ये बिंदु रखा है, इसे कहते हैं पीत बिंदु। और यहाँ पर बना प्रतिबिंब बिल्कुल साफ दिखाई देता है। इसके बाद देखिएगा अंध बिंदु की बात की जाए, अंध बिंदु क्या होता है, जिस स्थान से दृष्टि नाड़ियाँ मस्तिष्क को जाती हैं उस बिंदु को अंध बिंदु कहते हैं। उस बिंदु पर प्रतिबिंब नहीं बनता है। तो आप समझ लीजिएगा कि अंध बिंदु पर प्रतिबिंब नहीं बनता है। दोस्तों इस प्रकार से हमारे जितने भी इसके पार्ट थे, लगभग दस पार्ट थे, तो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिए, ठीक है। मानव नेत्र के बारे में आप लोगों का जो भी आप लोगों के डाउट होंगे वो बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा।